सब्सक्राइब कीजी हमारे और आपके चैनल को इस सब्सक्राइब बटन को किलिक करके और साथ में ही बेल आइकन को भी किलिक कर दीजेगा लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज के इसे वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ Samsung Galaxy M90 के बारे में तो Samsung अपने M-series में अपना एक नया smartphone लोंच करने वाला है जो के Samsung Galaxy M90 तो आप लोगों को पता है कि Samsung का जो M-series है वो basically online based series है यानि कि Samsung के M-series के smartphone आपको ज़्यातर online market में ही देखने को मिलता है और online में जो competitor है Samsung उने smartphone को टकर देने के लिए Samsung के M-series के अंदर अपने smartphone लोंच करता है तो Samsung अपना एक नया smartphone लोंच करने की तयारी कर रहा है और ये smartphone है Samsung Galaxy M90 basically Samsung Galaxy M90 November के end में या फिर December के मत में आप लोंग को देखने को मिलेगा ये report पहले भी आही गया था कि Samsung M90 है ये quarter four में launch किया जाएगा यानि कि आप लोग accept कर सकते हैं कि November के end में या फिर आप लोंग को October December के मत में ये smartphone देखने को मिलेगा तो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आप लोंग को बताया था कि Samsung Galaxy M90 आएगा यहां पर आप लोंग को flexible level का chipset मिलने वाला है और Samsung M series का सबसे premium smartphone होगा Samsung Galaxy M90 सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के कुछ SPS के बारे में तो यहां पर आप लोंग को मिलेगा 6.7 अजर का एक Full HD Plus वाला डिस्प्ले जो कि एक Super M.O.L.E. डिस्प्ले होगा और यहां पर आप लोंग को Infinity U-shape का डिस्प्ले भी देखने को मिलने वाला है जिस तरह से आप लोंग को Samsung के A70s, A70 और A50s में देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं कुछ interesting बाते तो इस फोन में आपको मिलेगा Qualcomm का Snapdragon 855 का flexible chipset तो आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना Samsung Galaxy M90 में आप लोगों को मिलने वाला है Qualcomm का Snapdragon 855 का flexible chipset और यह कोई और स्मार्टफोन नहीं जबकि बलकि जो iPhone 2019 में Samsung ने लौंच किया था Samsung Galaxy A90 सेम वही यह स्मार्टफोन को Samsung यहां पर rebrand करके लौंच करने वाला है तो यह चीज़े Samsung पहले भी किया है जिस तरह से आप लोगों ने कुछ दिन पहले देखा था कि चाइना में Samsung ने लौंच के था Samsung Galaxy A60 उसे इंडिया में लौंच के था Samsung Galaxy M40 के नाम से तो सेम सेमसंग इसलिए A90 को एंडिया में M40 के मतलब अंदर में लौंच कर रहा है क्योंकि देखे Samsung का जो M स्रीज है वो ओनलाइन बेस स्रीज है और अगर Samsung M90 को ओनलाइन में बेचेगा तो उसमें आपको कुछ गोस्ट कटिंग प्राइसिंग आपको कम देखने को मिलेग तो यह सारे चीजें यहाँ पर सेमसंग देखा है और मेरे ख्याल से यह स्मार्फोन आएगा ना यह रियल्मी के X2 प्रो रेड्मी के K20 प्रो और वन प्लस को टकर देने के लिए यहाँ पर सेमसंग लौंच करने वाला है यहाँ पर आपको बेक्स एटम लेका त्रीपल केम मिलेगा और आप लोगो 25 वाट का चार्जर यहाँ पर मिलने वाला है बेसिकली जो आपको सेमसंग के A90 में स्पेस मिलदा सेम वही है स्पेस आपको सेमसंग लेक्सी M90 में मिलेगा तो सेमसंग यहाँ पर कोस्ट कर्टिंग करने के लिए अपने M-series के अंदर लौंच सेमसंग ने साबित कर दिया था सेमसंग के M30s के साथ आप लोगों कितनी कम प्रैसिंग ने है पर लौंच किया तो सेमसंग एलक्सी M90 लगबग मेरे अंदात से लगबग 30,000 के आसपास आएगा और अगर सेमसंग इस फोन को 30,000 के आसपास लौंच करते है तो मेरे ख्याल स एक गिलरे स्मार्टफून होगा अब आप लोग क्या सोचते हैं आप लोग अपना राय मुझे करंट सेक्शनें बताएगा नए है तो यार प्लीज जेनर को सब्सक्राइब कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और सिर्क करना तो बिलकुर भी मत भूलिएगा थैंक्यू सब कर दो माचा